Hi guys, good morning. तो चलो एटॉमिक स्ट्रक्चर को अभी बोर्स मॉडल तक रहने देते हैं। पार्ट वन तक हो चुका है आपका, हम लोग आगे पढ़ेंगे उसको। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर को थोड़ा सा स्टॉप करके, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कुछ नए हैं, है ना, तो उनको थोड़ा सा बेसिक केमिस्ट्री, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको केमिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं था या जो भी था, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो उनके लिए है। एकदम मैं आपको बता रहा हूँ, पहला बेसिक केमिस्ट्री है ना, आप लोग पढ़ रहे होगे, है ना। तो बेसिक केमिस्ट्री में बेसिकली है क्या वो देखो। ये जो मेरा बेसिक केमिस्ट्री है, ये एनसीईआरटी का जो पहला टॉपिक है आपका, some basic concepts of the chemistry, वही है, कुछ नया नहीं है। बस इसके लेक्चर वन में मैं डिस्कस करूंगा Oxidation Number, लेक्चर टू में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लेक्चर थ्री में भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लेक्चर फोर में मोल कॉन्सेप्ट, है ना, और लेक्चर फाइव में भी, अ, मोल कॉन्सेप्ट, है ना। तो इसमें पांच लेक्चर है, है ना। प्रॉपर स्टडी मटेरियल आपके, आप जाइए, है ना, आप देखिए व्यू स्टडी मटेरियल पे क्लिक कीजिए, आपको केमिस्ट्री में बेसिक केमिस्ट्री का थ्योरी भी मिल जाएगा और डीपी भी मिल जाएगा, ठीक है ना। इन तीनों का तो थ्योरी नहीं मिलेगा, लेकिन मोल कॉन्सेप्ट का थ्योरी मिल जाएगा आपको, ठीक है। क्योंकि ये दो, आ, ये एक्चुअली एक्सट्रैक्टेड है, ये कोई टॉपिक नहीं है, लेकिन हमको पढ़ना है, है ना। Oxidation Number जानना है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। केमिस्ट्री पढ़ने के लिए आगे आपको Oxidation Number जानना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आज का जो लेक्चर है हम लोग का वो Oxidation Number है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं लेक्चर वन। और यहाँ से अभी तक पहले जो कर रहे थे करो, है ना, यूट्यूब पे, क्योंकि अवेलेबल नहीं था स्टडी मटेरियल। हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर पे भी आएंगे, क्वेश्चन करेंगे शुरू से, लेकिन अभी मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। वीडियो देखोगे, जल्दी से जाके स्टडी मटेरियल बनाओगे, उसमें क्वेश्चंस है, है ना, पचास से भी ज्यादा क्वेश्चंस है, उसको बनाओ, ठीक है। जब उतना बना लोगे ना तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा, Oxidation Number कोई भी तुमसे पूछेगा फट से बता दोगे, ठीक है। चलिए तो पहला लेक्चर वन हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, और इस लेक्चर वन में डिस्कस कर रहे हैं Oxidation Number। Oxidation Number है ना, बहुत लोग प्यार से इसको ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं, है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं, है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं, है ना। या बहुत लोग इसको प्राइमरी वैलेंसी भी बोलते हैं, प्राइमरी वैलेंसी भी बोलते हैं, प्राइमरी वैलेंसी भी बोलते हैं, ठीक है। तो Oxidation Number एक्चुअली में है क्या, ये प्राइमरी वैलेंसी है, ठीक है ना। जैसे कुछ एलिमेंट्स है, जैसे आप देखोगे केमिस्ट्री में, आप पढ़े होगे पीरियोडिक टेबल में चार ब्लॉक्स होते हैं, S block, P block, D block and F block. S block का वैलेंसी ही उसका Oxidation Number होता है, फिक्स्ड होता है। लेकिन जैसे ही पी ब्लॉक में जाओगे थोड़ा सा वेरिएंस देखने को मिलेगा, है ना, थोड़ा सा वेरिएंस देखने को मिलेगा। जैसे अभी पढ़े थे कि ऑक्सीजन का वैलेंसी माइनस टू होता है, लेकिन मैं बोलूंगा Oxidation Number माइनस टू भी होता है, माइनस वन भी होता है, है ना। कुछ कंपाउंड्स ऐसे जो माइनस वन होता है, है ना।
कुछ कुछ पी ब्लॉक एलिमेंट्स का फिक्स्ड भी होता है, लेकिन डी ब्लॉक एलिमेंट्स में हमेशा चेंज करता है। कभी प्लस फाइव हो जाएगा एक ही एलिमेंट का, कभी प्लस सेवन हो जाएगा। आपको पता है ना, वैलेंसी, अ, प्लस में भी होता है, प्लस वन भी होता है सोडियम का, माइनस टू भी होता है ऑक्सीजन का, किसी का वैलेंसी जीरो भी होता है नोबल गैस एलिमेंट्स, है ना। बस वैलेंसी ही है, लेकिन ये प्राइमरी वैलेंसी क्यों बोला जाता है प्राइमरी वैलेंसी? ये कंपाउंड वाइज देखा जाता है Oxidation Number, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं कि ये Oxidation Number है क्या, है ना, और इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना, है ना, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो हम लोग पहला टॉपिक आते हैं जिसमें पढ़ते हैं हम लोग कैलकुलेशन ऑफ Oxidation Number. मैं ओ नंबर लिख रहा हूं Oxidation Number को, ठीक है ना, कैलकुलेशन ऑफ Oxidation Number, ठीक है। कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने कोई भी कंपाउंड ले लिया, चलो एक एग्जांपल के तौर पे मैंने कोई भी, अ, कंपाउंड ले लिया आपका, ठीक है, कुछ भी कंपाउंड मैं ले लेता हूँ, ठीक है, एकदम छोटा सा। जैसे मैंने ले लिया एच टू एस ओ फोर, है ना, ये सल्फ्यूरिक एसिड क्या है, इसको प्यार से बहुत लोग सल्फ्यूरिक एसिड भी बोलते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। अब मैंने एच टू एस ओ फोर ले लिया। अब देखो एच टू एस ओ फोर के साथ मैं क्या करने वाला हूं, मैं बोला कि एच टू एस ओ फोर है बाबू और इसमें सल्फर का निकाल के दिखाओ, सल्फर के नीचे मैंने डैश लगा दिया। या वैसे भी अंडरस्टूड होता है कि जो बीच वाला एलिमेंट होता है जनरली सेंट्रल मेटल को ही लेते हैं, ठीक है, जनरली, लेकिन अगर नीचे डैश लगा हुआ है तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब सल्फर का निकाल के बताओ, तो तुम कैसे बताओगे, जिसका निकालना है उसको मान लेना है X. Let the Oxidation Number of, uh, sulphur be X, इसको एक्स मान लो, कुछ वेरिएबल एक्स मान लो, ठीक है। अब बताओ जिसका एक्स माने हो, बाद बाकी सबका वैलेंसी लेना है, तो बताओ इस पूरे कंपाउंड पे कोई चार्ज है? नहीं चार्ज है, जीरो चार्ज है, है ना, कोई चार्ज नहीं है इस पे, कुछ कहीं दिख रहा है कोई चार्ज नहीं है। तो इन सबका जो सम होना चाहिए Oxidation Number का वो जीरो होना चाहिए, ठीक है, जीरो होना चाहिए। कैसे? और देखो ये दो हाइड्रोजन था तो टू इंटू वन, हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना होता है, वन होता है, प्लस सल्फर था तो सल्फर को एक्स माने हो, प्लस चार ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन का वैलेंसी कितना होता है, minus two is equal to zero. तो ये क्या हो जाएगा, two plus x minus eight is equal to zero. तो यहाँ से एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, eight minus two that is plus six. देखो Oxidation Number कितना आ गया, प्लस सिक्स आ गया। मैं कहना क्या चाहता था Oxidation Number निकालने के फिर, आ, ये तो मैंने बोला आपको पहला कि जिसका निकालना है उसको एक्स मान लेना है, बाद बाकी सारा हाइड्रोजन का वैलेंसी यूज करेंगे, ऑक्सीजन का वैलेंसी यूज करेंगे। मतलब एक बात तो पक्की है, आपको वैलेंसी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए क्या क्या आपको ध्यान रखना है वैलेंसी के केस में वो याद रखें। नोट वन, पहला नोट, अब ये तो निकालना हम लोग सीखेंगे बहुत सारा, लेकिन अभी ध्यान दीजिए। पहला नोट, नोट पहला ये है आपका कि Oxidation number of one A elements and two A elements are fixed, है ना, फिक्स्ड होता है। कुछ कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनका Oxidation Number फिक्स्ड होता है, जैसे तुम पहले ग्रुप में जाओगे या उसी को वन ए भी बोलते हैं, वन ए, ठीक है ना, है ना। उसमें क्या क्या होता है, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये सब होता है ना। आप पीरियोडिक टेबल पढ़े होगे टेंथ क्लास में तो बताया गया होगा। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये सब होता है, ठीक है। इसको अल्कली मेटल्स भी बोलते हैं। इन सब का Oxidation Number फिक्स होता है, प्लस वन Oxidation Number होता है और ये फिक्स्ड है। कहीं भी किसी भी कंपाउंड में lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium का Oxidation Number क्या होगा, फिक्स्ड होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, दूसरा ग्रुप या फिर इसी को टू ए भी बोलते हैं, है ना। इसमें कौन कौन सा आता है आपका, तो इसमें आता है बाबू आपका beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम, ठीक है। अब बताओ, इसको अल्कलाइन अर्थ मेटल्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, है ना, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स भी बोलते हैं। और इसका जो Oxidation Number प्लस टू जो Oxidation Number होता है वो क्या होता है, ये फिक्स्ड होता है। क्या होता है, ये फिक्स्ड होता है, Oxidation Number इसका फिक्स्ड होता है। एक और एलिमेंट है जिसका Oxidation Number फिक्स्ड होता है, ठीक है ना। कुछ कुछ एलिमेंट्स और है जिनका Oxidation Number फिक्स्ड होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पे एल्युमिनियम, इसका प्लस थ्री फिक्स्ड होता है। फ्लोरीन, इसका माइनस वन क्या होता है, फिक्स्ड होता है। तो कुछ कुछ एलिमेंट्स है जिनका क्या होता है, Oxidation Number फिक्स्ड होता है, ठीक है। दूसरी बात, जो जनरली यूज्ड वैलेंसी है वो भी आपको ध्यान रखना है, है ना। जनरली यूज्ड वैलेंसी, अ, किसका किसका क्या क्या होता है वो भी आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। Generally used valency, valency of elements, क्योंकि मैं पूछूँगा है ना कि वैलेंसी इसका क्या होता है, तो वो आपको ध्यान रखना हो। पहला तो ये ध्यान रखना है इन सबका फिक्स्ड होता है, ठीक है। दूसरा चीज ये ध्यान रखना है वैलेंसी ऑफ कुछ एलिमेंट्स का, ठीक है। जैसे मैं बात करता हूं, देखिए तो हाइड्रोजन, यहाँ पे मैं हीलियम, ठीक है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, है ना, ये दस एलिमेंट मैंने लिखे। इसका कितना होता है, इसका प्लस वन भी हो सकता है, माइनस वन भी हो सकता है, आपको पता है, है ना, ठीक है। हीलियम का जीरो होता है, लिथियम का प्लस वन होता है, बेरिलियम का प्लस टू, प्लस थ्री, इसका फोर होता है, और ये वैलेंसी नहीं होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, लेकिन याद रखिएगा। Nitrogen minus three, minus two, minus one, zero होता है, ठीक है।
एकदम छोटा छोटा सा चीज है और इसको ध्यान से रखना है आपको। चलिए हाइड्रोजन, इसके बाद sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. देखिए इसका plus one fixed, plus two, plus three, four, minus three, minus two, minus one, zero, plus one, plus two, ये सब होता है, ठीक है। ये सब आपको जनरली याद रखना है, है ना, याद रखना है, एकदम याद रखना है इसको, और इसको भूलना नहीं है, ठीक है। इतना अगर याद रखते हो तुम लोग, ठीक है ना, तब आसान है फिर तो Oxidation Number फिर आसान है, ठीक है। तो ये वाला सेक्शन याद रखना है, है ना, और बहुत आसान है, ये सब नाइन्थ टेंथ में पढ़े होंगे, ठीक है ना। अच्छे स्टूडेंट्स सारा चीज पढ़ते हैं थोड़ा थोड़ा, उनको तो आप लोग अच्छे ही स्टूडेंट्स हो, आई होप अच्छे स्टूडेंट्स, और नहीं हो तो मैं बना दूंगा, है ना। अभी तो मैं कुछ नहीं कर सकता, आप जब यहाँ आओगे तो मैं बना दूंगा, ठीक है। थोड़ा सा प्रेशर डालना पड़ता है, थोड़ा सा प्रेशराइज मैं करूंगा, आप बस हंसते खेलते हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए, ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। अब, अब मैं बताऊंगा, अभी तो लिस्ट याद कर लोगे आप। अब देखिए ना, आसान है निकालना वैलेंसी। चलिए जैसे मैंने बोला बाबू ये है पोटेशियम परमैंगनेट, क्या है ये है पोटेशियम परमैंगनेट, है ना, ये पोटेशियम परमैंगनेट। मैंने बोला ये पोटेशियम परमैंगनेट है और यहाँ पे एमएन, देखो यहाँ पे, और इसका वैलेंसी निकालना है, Oxidation Number, ठीक है। तो पूछ रहा है आपसे कि Oxidation Number ऑफ एमएन ये क्या होगा, है ना, ये क्या होगा पूछ लिया आपसे। तो आप बोलोगे ठीक है चलो, इस कंपाउंड पे कोई चार्ज दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो क्या करना है, सिंपल सा सबको ऐड करके जीरो के बराबर कर देना, ये ना करना है। तो चलो अभी बताओ पोटेशियम का वैलेंसी कितना होता है बाबू, पोटेशियम का वैलेंसी यहाँ पे प्लस वन, तो चलो, और एक ही पोटेशियम है तो वन इंटू प्लस वन है ना, प्लस जोड़ो एम एन, एम एन को क्या मानोगे, एक्स, मैंने बताया था जिसका निकालना है उसका एक्स मानना है, प्लस चार ऑक्सीजन है तो फोर इंटू माइनस टू, ये किसके बराबर, जीरो के बराबर। अब बताओ one plus x minus eight is equal to क्या हो गया, जीरो, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, प्लस सेवन, तो मतलब इसका Oxidation Number कितना हो गया, प्लस सेवन, ऐसे लिख देंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। जैसे मैंने बोला तुमको कि नहीं इसका निकाल के दिखाओ, K two C R two O seven, यह है पोटेशियम डाइक्रोमेट, पोटेशियम, अ, डाइक्रोमेट है ना, ये पोटेशियम डाइक्रोमेट है, इसका निकाल के दिखाओ। तुम बोलोगे सर ठीक है सी आर का निकालना है, एकदम अब स्पीड में करते हैं, कितना, टू इंटू वन, पोटेशियम का वन होता है, प्लस दो क्रोमियम है और क्रोमियम का क्या मानेंगे, एक्स, क्योंकि निकालना है, प्लस सात ऑक्सीजन है तो seven into minus two is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ से निकालो two plus two x minus fourteen is equal to zero, यहाँ से एक्स निकालो कितना आएगा, प्लस सिक्स आएगा। चलो देखो एकदम आसान से है, Oxidation Number निकालना वेरी इजी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
जैसे बहुत सारा कंपाउंड है, बहुत सारा, बहुत सारा कंपाउंड है। जैसे मान लो मैंने दे दिया तुमको एन एच थ्री, है ना, एन एच थ्री। अब बताओ ये एन एच थ्री का निकालना या अमोनिया, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, अमोनिया, ठीक है, अमोनिया बोलते हैं, ठीक है। अब बताओ इसका निकालना है तो कैसे निकालोगे? हम बोल दिए कि नहीं, इसमें मेरे को ना, नाइट्रोजन का निकाल के दिखाओ, ठीक है। तो क्या बोलोगे, नाइट्रोजन को एक्स मान लोगे, प्लस कितना हाइड्रोजन है बाबू, थ्री, और थ्री है तो हाइड्रोजन का वैलेंसी यहाँ पे क्या यूज करोगे, वन, तो three into one is equal to zero, तो क्या हो जाएगा, x is equal to minus three, देखो है ना। चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं, जैसे और भी कंपाउंड्स ले लेते हैं हम लोग, है ना, जैसे H two S two O seven, है ना, H two S two O seven, इसको बोलते हैं pyrosulphuric acid, pyro sulphuric acid, या फिर बहुत लोग इसको ओलियम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ओलियम, है ना, ओलियम बोलते हैं। तो चलिए ओलियम का निकालिए, यहाँ सल्फर का निकालना है, है ना, तो कैसे निकालोगे, फटाफट टू, हाइड्रोजन का वन प्लस एक्स, सल्फर को एक्स माने हैं तो कितना सल्फर हो जाएगा, two x plus seven into minus two is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ से two plus two x minus fourteen is equal to zero, यहाँ से भाई एक्स निकालोगे प्लस सिक्स आएगा, देख लो, है ना, देखो आसान है, है ना, वेरी इजी। नेक्स्ट देखते हैं आगे, आगे देखते हैं, और जैसे आगे आ, मैंने देखता हूँ कुछ और कंपाउंड, जैसे मैंने ले लिया H C L O four, है ना, H C L O four, है ना, कुछ और ले लिया मैंने जैसे H C L O three, फिर और मैंने ले लिया जैसे H C L O two, फिर मैंने ले लिया एच सी एल ओ। अब सबका नाम आपको जानना चाहिए, है ना, इसको बोलते हैं परक्लोरिक एसिड, है ना, इसको बोलते हैं क्लोरिक एसिड, इसको बोलते हैं क्लोरस एसिड, और इसको बोलते हैं हाइपोक्लोरस एसिड, है ना, हाइपोक्लोरस एसिड बहुत फेमस एसिड है ये, तो मतलब बोलते हैं इसको साइंस का strongest acid in chemistry, strongest acid in chemistry, है ना, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट एच सी एल ओ फोर होता है, ठीक है। अब देखो ये सब फेमस एसिड्स है ना, सबका नाम आपको जानना चाहिए। वह मैं नाम लिख रहा हूँ लेकिन मेरे को नाम से मतलब तो है नहीं, मेरे को Oxidation Number निकालना है, सबका सीएल का Oxidation Number निकालना है। फटाफट और फास्ट कीजिए, जब सीख गया तो फास्ट, है ना। अब बताइए यहाँ पे हाइड्रोजन है तो वन प्लस इसको एक्स मानोगे प्लस चार ऑक्सीजन का माइनस टू जीरो, जब यहां से निकालोगे तो कितना आएगा बाबू, एक्स, एक्स निकालो, आ, मेरे ख्याल से कितना आना चाहिए, आठ में से एक गया कितना, सात, चलो अब देखो इसमें निकालना है तो वन प्लस एक्स प्लस कितना oxygen, three into minus two is equal to zero. तो यहां से एक्स कितना आ जाएगा, छह में से एक गया, कितना, पांच। देखो ये प्लस फाइव आ गया, है ना। उस तरह से यहां बताओ, यहां निकालोगे तो कितना आएगा, वन प्लस एक्स, दो oxygen, two into minus two is equal to zero, x equal to कितना आएगा, थ्री आ जाएगा। देखो यहां पे निकालोगे वन प्लस एक्स और प्लस एक ही ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन का माइनस टू होता है जीरो, तो एक्स कितना आ जाएगा यहां से बाबू, प्लस वन। मतलब देख रहे हो क्लोरीन का वैलेंसी बहुत सारा है ना, यहाँ पे क्लोरीन का वैलेंसी कितना सारा है, एक का सात है, एक का पांच है, एक का तीन है और एक का, मतलब एक क्लोरीन के चार ऑक्सीडेशन स्टेट्स हो सकते हैं। कौन कौन से, सात, पांच, तीन और एक। ऐसा क्यों होता है वो तो मैं आगे बताऊंगा आपको, पीरियोडिक टेबल में डिटेल में पढ़ेंगे इसको, ठीक है। लेकिन फिलहाल तो देखिए ये बड़ा आसान है निकालना, है ना। उसी तरह से कुछ फास्फोरस के एसिड्स भी देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट एसिड्स है, है ना, फास्फोरस के एसिड्स भी। जैसे देखिए एच थ्री पी ओ फोर हो गया आपका, एच थ्री पी ओ थ्री हो गया, एच थ्री पी ओ टू हो गया, है ना। देखिए ये सब एकदम आसानी से निकाल सकते हैं, कुछ नहीं, आसानी से निकाल सकते हैं एकदम। ये छोटा सा मेथड है, सब में पी का निकालना है, फास्फोरस का निकालना है। इसको ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं फॉस्फोरिक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड, या फिर इसको बोलते हैं ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी बोलते हैं बहुत लोग, ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी बोलते हैं बहुत लोग, है ना। ये है आपका फास्फोरस एसिड, इसको बोला जाता है फास्फोरस एसिड, ठीक है ना। और ये है आपका हाइपोफॉस्फोरस एसिड, हाइपोफॉस्फोरस एसिड, है ना, हाइपोफॉस्फोरस एसिड। चलिए हमको तो उससे मतलब नहीं है, नाम आप देख लीजिएगा, है ना। देखिए three hydrogen into one plus phosphorus का x plus four into minus two is equal to zero. अब बताओ three plus x minus eight is equal to zero, तो यहां से एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा बाबू, प्लस फाइव। यहाँ पे क्या आएगा, ये प्लस फाइव आ गया, है ना, फास्फोरस का Oxidation Number. उस तरह से यहां निकालोगे तो three into one plus x plus three into minus two is equal to zero, तो यहां से three plus x minus six equal to क्या हो जाएगा, जीरो, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, प्लस थ्री, ये हो गया प्लस थ्री, ठीक है। उस तरह से यहां पे बताओ three hydrogen into one plus, इसको क्या मानेंगे, x plus two into minus two is equal to zero, तो क्या हो जाएगा, three plus x minus four is equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, प्लस वन। देख रहे हो एक ही फास्फोरस का कितना सारा, प्लस फाइव भी, प्लस थ्री भी, प्लस वन भी, है ना। तो ये सब इंपॉर्टेंट एसिड्स है किसके, फास्फोरस के, ठीक है।
चलिए और आगे देखते हैं कुछ कुछ कंपाउंड्स, बहुत सारा, मैं बहुत सारा प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको, बस आपको ध्यान से खुद से प्रैक्टिस करना है, है ना। खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा तो Oxidation Number निकालना बहुत आसान है, है ना। जैसे मान लीजिए ये पी एच थ्री दे दिया आपको, है ना, या हो सकता है आपको दे दिया पी टू ओ फाइव, है ना, या हो सकता है ऐसे ना देके पी फोर ओ टेन दे दिया आपको, कुछ भी दे सकता है, है ना। यह है फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड, है ना, और ये फॉस्फोरस डेका ऑक्साइड इसको बोलते हैं, और ये है फॉस्फाइन गैस, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, फॉस्फाइन गैस। यह है फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड और यह है फॉस्फोरस डेका ऑक्साइड, ये डेका ऑक्साइड। तो अब बताइए मेरे को, ये जो पी एच थ्री तुम देख रहे हो, इसमें पी का, सब में पी का निकालना है, जैसे बोल दिया आपको क्वेश्चन में, तो क्या कीजिएगा, पी को क्या मानना है, एक्स मानना है, एकदम ध्यान रखिए, तुरंत एक्स मान लेना है। तीन हाइड्रोजन है, three into one is equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, माइनस थ्री। चलिए Oxidation Number निकल गया। उस तरह से यहां निकालना है, क्या मानिएगा, दो फॉस्फोरस, फॉस्फोरस का एक्स मानना है क्योंकि दिया हुआ है निकालने के लिए, और फिर पांच ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का valency minus two is equal to zero, तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा बाबू, फाइव। देखिए फाइव आ गया। चलिए यहां पे निकालिए, four x plus ten into minus two is equal to zero, यहां से भी निकालिए कितना आएगा, फाइव आ जाएगा। तो एकदम आसान सा है, आप आसानी से क्या कर सकते हो, इस चीज को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। Oxidation Number निकालना वेरी इजी। अब देखिए नेक्स्ट मैं देखता हूं आपको, अगला जो है वो मैं बात कर रहा हूं नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के एसिड्स, नाइट्रोजन के कंपाउंड्स, सिंपल सिंपल से कंपाउंड्स के बारे में, है ना, उसके कंपाउंड्स के बारे में डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। जैसे मान लो, अ, दे दिया आपको एच एन ओ थ्री, है ना, दूसरा दे दिया एच एन ओ टू, तीसरा दे दिया एच एन ओ, है ना, ऐसे करके दे दिया। अब इसका नाम होता है नाइट्रिक एसिड, यह है आपका नाइट्रिक एसिड। उस तरह से ये क्या है, नाइट्रस एसिड, और इसको बोलते हैं हाइपोनाइट्रस एसिड, है ना। अब देखिए क्या करना है आपको, सब में बोला गया है क्वेश्चन में कि सबके नाइट्रोजन का वैलेंसी निकालो, ठीक है, नाइट्रोजन का वैलेंसी निकालो। तो नाइट्रोजन का वैलेंसी कैसे निकालें, है ना, नाइट्रोजन का वैलेंसी कैसे निकालें, तो नाइट्रोजन का वैलेंसी निकालने के लिए आप क्या कीजिएगा, सिंपल सा एकदम, ये हाइड्रोजन है तो वन प्लस इसको क्या मान लेना है, एक्स, थ्री इंटू कितना, माइनस टू, क्या कर देना है, जीरो के बराबर, क्योंकि इस कंपाउंड पे कोई चार्ज आपको दिख नहीं रहा है।
One plus x minus six equal to zero, तो यहाँ से एक्स कितना निकालोगे बाबू तो कितना आएगा, प्लस फाइव। देखिए प्लस फाइव आ गया, है ना। उस तरह से यहाँ निकालो one plus x plus two into minus two is equal to zero, यहाँ से एक्स निकालोगे तो कितना आएगा, प्लस थ्री। देखो यहाँ प्लस थ्री आ गया। उस तरह से यहाँ one plus x minus two is equal to zero, तो एक्स कितना आएगा, एकदम सिंपल सा है, है ना। कुछ कुछ और कंपाउंड्स ले लो नाइट्रोजन का, जो कि इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, जो पूछा जा सकता है आपसे। एकदम आसान सा है, कोई भी कंपाउंड दे दे कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, एकदम आसानी से आप निकाल सकते हो, ठीक है। जैसे मान लो तुमको दे दिया अमोनिया, तो हम लोग देख ही चुके हैं ना, तुमको दे दिया एन टू ओ फोर, है ना, एन टू ओ फाइव, ठीक है। मान लो तुमको दे दिया एन ओ टू गैस, तुमको दे दिया एन ओ, है ना, कुछ भी दे दिया, जैसे एक एन ओ दे दिया आपको, हो सकता है आपको एन टू ओ दे दे, ऐसे करके कुछ भी कंपाउंड दे दिया आपको, आप कैसे निकालिएगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है आपको, सॉरी एन टू ओ फोर लिख लीजिए। अब देखिए ऐसे ऐसे कंपाउंड्स में नाइट्रोजन का निकालना है, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, है ना। इसमें एक कंपाउंड इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये वाला, ये नाइट्रस ऑक्साइड है, इसको लाफिंग गैस भी बोलते हैं, लाफिंग गैस, है ना, जो हाउसफुल, अ, टू में जो इस्तेमाल होता है ना, हाउसफुल में लाफिंग गैस, लास्ट के सीन में देखिएगा लाफिंग गैस, जैसे ही इसको इनहेल कीजिएगा हंसने के लिए, है ना, इस्तेमाल होता है। ये सब डिप्रेशन के पेशेंट्स के लिए होता है, जो डिप्रेस्ड रहते हैं उनको थोड़ा सा दिया जाता है, है ना, डोज के तौर पे। और देखो अब जो है ये लाफिंग गैस है, एन टू ओ फोर हो गया। अब इसको क्या करना है, नाइट्रोजन का निकालना है, तो क्या करना है, दो नाइट्रोजन है तो टू एक्स प्लस चार, तो ऑक्सीजन का वैलेंसी, है ना, जिसका निकालना है उसी को एक्स मानना है, बाद बाकी सबका वैलेंसी यूज कर देना है। अब देखो यहाँ से two x is equal to कितना आ गया, उधर गया तो आठ हो गया। अब एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा बाबू, यहाँ से फोर, देखो यहाँ से फोर हो गया, है ना, एकदम आसान सा है। चलिए यहाँ से देखिए x plus two into minus two is equal to zero, यहाँ से भी एक्स निकालेगा तो क्या आएगा, फोर प्लस फोर आएगा। यहाँ देखिए x minus two is equal to zero, तो यहाँ से एक्स निकालेगा तो क्या आएगा, प्लस टू आएगा, है ना। उस तरह से यहाँ निकालिएगा तो two x minus two is equal to zero, x निकालिएगा तो क्या आएगा, प्लस वन आएगा। देखिए एकदम आसान सा है, इजी सा है एकदम, है ना। कंपाउंड का बस वैलेंसी आपको याद रहे तो सारा निकाल सकते हो, जिसको नि-, जिसका निकालना है उसको एक्स मान लो और बाद बाकी सबका वैलेंसी यूज करके इक्वेट कर दो जीरो के साथ, हाँ जीरो के साथ, लेकिन हर बार नहीं, है ना, हर बार नहीं, जैसे बहुत बार क्वेश्चन ऐसे पूछता है। उससे पहले थोड़ा सा देख लेते हैं, हम लोग बात करेंगे कब जीरो से इक्वेट नहीं करना होगा। ऐसा भी क्वेश्चन होता है जिसमें जीरो से इक्वेट नहीं करना है, एज जनरल कंपाउंड्स में तो जीरो से इक्वेट कर सकते हो। उससे पहले सल्फर का देख लेते हैं। तो सल्फर में एच टू एस ओ फोर देख ही चुके हो, एच टू एस ओ थ्री देख लो, है ना, एच टू एस ओ थ्री देख लो।
S two S two O four देख लो, है ना, ये सभी कंपाउंड होते हैं बहुत सारे। एस ओ टू देख लो, है ना, और भी गैसेस है, जैसे बहुत सारे गैसेस है इसमें। एस ओ थ्री देख लो, ये सब कंपाउंड से आप यूज कर सकते हो। एस ओ थ्री भी देख सकते हो, है ना, N A two S two O three देख सकते हो, ये सब कंपाउंड इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये क्या है बेसिकली देखो, है ना, ये बोलते हैं सल्फ्यूरस एसिड। इसमें एस का निकालना है तो क्या करोगे, two into one plus x और plus three into minus two is equal to zero. सही किया मैंने? अब यहाँ से निकालिए कितना आएगा, मेरे तो लगता है छः, छः उधर गया और छः में से दो गया, चार आएगा, चार सॉरी, ठीक है। यहाँ से निकालना है एस का, तो चलिए निकाल लेते हैं। Two into one plus two x plus four into minus two is equal to zero. यहाँ से निकालोगे तो टू एक्स कितना आ जाएगा, ये गया उधर तो आठ और ये गया तो माइनस टू, तो ये एक्स कितना हो गया बाबू, प्लस सिक्स बाई टू कितना हो जाएगा, प्लस थ्री, ठीक है। इस तरह से यहाँ इसका निकालोगे प्लस फोर आएगा, निकाल के देखिए एकदम चेक कीजिए। इसका यहाँ निकालोगे प्लस सिक्स आएगा, है ना, इसका यहाँ से निकालोगे जस्ट लाइक द सेम, है ना, इसका भी प्लस थ्री आएगा, ठीक है। आप एक बार निकाल के देखिए, चेक कीजिए उसको। अब देखिए नेक्स्ट आगे देखते हो, जैसे मैंने बोला था आपको कि कुछ कुछ कंपाउंड्स ऐसे हर बार नहीं होगा आपका, है ना, जैसे जनरल कंपाउंड है तो फटाक से निकाल लिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ऐसे दे दिया कंपाउंड तो बताओ तो, जैसे मान लो ना ऐसे S O four two minus दे दिया आपको, है ना, और आपसे पूछ रहा है सल्फर का Oxidation Number कितना हो, अब ये बताओ। तो अभी देखो क्या है, इस कंपाउंड के ऊपर कितना निगेटिव चार्ज लगा हुआ है, दो निगेटिव चार्ज, तो इक्वेट जो होगा वो जीरो से नहीं होगा। पहले क्या करते थे, जीरो से इक्वेट करते थे, अभी जीरो से इक्वेट नहीं करेंगे। अभी क्या करेंगे, बोलेंगे कि सल्फर का निकालना है तो सल्फर को मान लो एक्स, सल्फर को एक्स मान लो। फिर चार ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन का वैलेंसी माइनस टू होता है तो फोर इंटू माइनस टू हो गया, इज इक्वल टू जीरो नहीं करेंगे क्योंकि इस कंपाउंड के ऊपर दो माइनस चार्ज लगा तो इधर क्या हो जाएगा माइनस टू। यही कॉन्सेप्ट है, समझना है आपको, ठीक है। तो बताइए x minus eight is equal to minus two, तो x is equal to क्या हो जाएगा बाबू, माइनस टू और प्लस एट, तो x is equal to कितना हो जाएगा प्लस सिक्स। तो इसका वैलेंसी जो हो गया और प्राइमरी वैलेंसी या Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट वो कितना हो गया, प्लस सिक्स हो गया। वैसे ही बहुत सारा कंपाउंड है, जैसे मैंने बोल दिया C R two O seven two minus, है ना, इसको डाइक्रोमेट आयन बोलते हैं, है ना। अब बताओ क्या होगा, क्रोमियम का निकालना है तो क्या बोलोगे सर, टू एक्स, क्रोमियम को एक्स मान लिए, सात ऑक्सीजन है, सेवन इंटू माइनस टू, और इस पूरे कंपाउंड पे कितना चार्ज, माइनस टू चार्ज, तो यहाँ पे माइनस टू लगा दो। अब ये बताओ टू एक्स माइनस सात दूनी चौदह, ये माइनस टू, तो यहाँ से टू एक्स कितना आ जाएगा बाबू, प्लस ट्वेल्व, तो एक्स कितना आ जाएगा प्लस सिक्स, ये प्लस सिक्स आ गया। देखो एकदम आसान सा है, है ना, बहुत सिंपल सा है। जैसे मैंने बोल दिया एन एच फोर प्लस, ऐसा कुछ कंपाउंड दिया हुआ है, और मैंने बोल दिया आपको नाइट्रोजन का निकालने के लिए, तो अब इस पे चार्ज है ना, न्यूट्रल नहीं है कंपाउंड, इस पे चार्ज है प्लस वन, तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इसको एक्स मान लेंगे, चार हाइड्रोजन है तो फोर इंटू वन है ना, और इज इक्वल टू, अब इसे क्रिएट जीरो से करोगे कि वन से करोगे, वन से, वन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा x plus four is equal to one, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा बाबू, माइनस थ्री। देख लो एकदम ईजी सा है। यही एक कंपाउंड रहता है ऐसा कुछ, जैसे रहता है के सी एल है ना, और सी एल का इसमें पूछ रहा है आपसे, तो कैसे निकालोगे, एकदम सिंपल सा है, एकदम सिंपल सा है। वो कैसे निकालेंगे, बोल देंगे कि इस पे तो अभी कोई चार्ज नहीं है, जीरो है, तो क्या करोगे, पोटेशियम वन होता है और प्लस इसको एक्स मान लेना है जीरो, तो एक्स का कितना हो जाएगा माइनस वन। देखो आसानी से, तो एकदम आसान सा है, चीजें एकदम इजी है, आपको बस बनाना है क्वेश्चन, ठीक है। तो ये था मेरा कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताया है, है ना, कि जब चार्जेस रहे तो क्या कीजिएगा, ठीक है। तो चार्जेस आपको समझ में आएगा। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी समझिए, है ना, जैसे कुछ कुछ है, जैसे है ना, जैसे आप मान लीजिए कोई भी कंपाउंड है आपका, जैसे एक ब्लीचिंग पाउडर होता है, ब्लीचिंग पाउडर को हम लोग कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड भी बोलते हैं, आप लोग पढ़े होंगे टेंथ में, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड आपको पढ़ना है एसिड बेस एंड साल्ट में, है ना, या इसको बहुत बोलते हैं क्लोराइड ऑफ लाइम भी बोलते हैं बहुत लोग, क्लोराइड ऑफ लाइम भी बोलते हैं बहुत लोग, है ना। स्ट्रांगली वो होता है ना, इसका जो ऑर्डर होता है, स्मेल जो होता है वो एकदम क्लोरीन की तरह महकता है ना, क्लोरोमिंट वगैरह देखो ना उसकी तरह, ठीक है। तो ब्लीचिंग पाउडर होता क्या है, वो होता है C A O C L two, है ना, C A O C L two, ठीक है ना। इसमें खास बात क्या है सर, इसमें खास बात क्या है, ठीक है, तो खास बात यह है ना कि इसमें दो वैलेंसी होता है क्लोरीन का। एक्चुअली में जब इसको तोड़ोगे तो ये कुछ ऐसा बनता है सी ओ सी एल प्लस और एक होता है सी एल माइनस, ठीक है, टूट जाता है, एक सी एल माइनस और ये ऐसे टूट जाता है। तो जब टूटता है तो देखो, तो यहाँ पे अगर निकालोगे Oxidation Number तो कैसे, क्लोरीन का निकालना है, क्लोरीन का को एक्स मान लिए, है ना, क्लोरीन को एक्स मान लिए और कंपाउंड पे कितना चार्ज है माइनस वन, तो Oxidation Number कितना आ गया माइनस वन, ये तो दिख ही रहा है एकदम डायरेक्ट, है ना। दूसरा चीज, <coughs> जैसे मान लो सी ए ओ सी एल है तो कैल्शियम का तो फिक्स्ड होता है प्लस टू, ऑक्सीजन का नहीं निकालना है तो माइनस टू, है ना, प्लस। और यहाँ पे बताओ क्लोरीन का निकालना है तो x is equal to plus one होगा, क्योंकि पूरे पे चार्ज प्लस वन है। तो बताओ माइनस टू से प्लस टू कैंसिल, तो x इक्वल टू कितना हो गया, प्लस वन। तो इसमें देखो क्लोरीन का जो Oxidation Number ऑफ क्लोरीन है वो दो है, एक प्लस वन भी है एंड एक क्या है, माइनस वन भी है। तो ब्लीचिंग पाउडर में एक ही क्लोरीन का दो दो वैलेंसी होता है, क्लोरीन का दो वैलेंसी होता है, प्लस वन भी होता है और माइनस वन भी होता है। और ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा, एकदम याद रखिएगा, जो मैं नोट करवा रहा हूँ एकदम याद रखिएगा। ये सब कुछ अलग है, थोड़ा सा अलग है, ठीक है। उसी तरह से देखिए दूसरा है अमलगम्स, है ना। अमलगम्स क्या होता है? अमलगम्स होता है कंपाउंड्स विथ मरकरी, है ना, compounds of metals with, uh, mercury. Mercury जानते हो, एच जी, है ना, compounds of metals with mercury. जैसे मान लो सोडियम मरकरी से रिएक्शन कर दिया तो क्या बना दिया, ये सोडियम अमलगम हो गया, है ना, सोडियम अमलगम। उसी तरह से बहुत सारा जिंक अमलगम बनता है, है ना, बहुत सारा अमलगम्स होता है, ठीक है। तो ये अमलगम है, ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, अमलगम्स बोलते हैं। तो इसमें ध्यान रखना कोई वैलेंसी नहीं होता है इसमें, ठीक है ना। कोई पूछेगा कि what is the Oxidation Number of, what is the Oxidation Number of sodium, तो क्या बोलना, जीरो। क्या होगा भाई, जीरो। कोई पूछेगा यहाँ पे Oxidation Number ऑफ जिंक, बोलना जीरो। क्यों? क्योंकि इसका कारण यह है कि ये फ्री स्टेट में रहता है। क्या होता है, फ्री स्टेट में होता है, कंपाउंड नहीं है, चिपका हुआ उस पर जाके, मतलब इसमें सोडियम भी अलग है और एचजी भी अलग है, ठीक है। इसीलिए फ्री स्टेट होने के कारण इसका Oxidation Number क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। दो पॉइंट जो था वो मैंने बताया। तीसरा पॉइंट देखिए, एकदम सिंपल सा है, मेटल्स इन फ्री स्टेट, है ना। जैसे मान लो मैंने सिर्फ तुमको दे दिया सोडियम, अब इसका Oxidation Number क्या होगा? बहुत बोलने वाले बोलते हैं सर प्लस वन होगा, अपने मन से नहीं, ठीक है ना। सोडियम के आसपास कोई चार्ज दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, ये फ्री मेटल है। क्या है ये? फ्री मेटल है। तो वही मेरा मेथड रहेगा। इसका निकालना है वैलेंस, अ, Oxidation Number, तो क्या करेंगे, एक्स, एक्स मानेंगे, है ना, और x is equal to zero. देखो फ्री है कोई भी, मैग्नीशियम है, अगर मैग्नीशियम टू प्लस दे दे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर सिर्फ मैग्नीशियम दे दे और कुछ ना दे तो यहाँ पे एक्स क्या हो जाएगा, जीरो, और यहाँ पे एक्स क्या हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू, क्योंकि ये जीरो नहीं है, प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब थोड़ा सा आपको सीखना पड़ेगा, है ना।
तो हमेशा कोई फ्री स्टेट में है, जैसे मान लो हम तुमको दे दिए ओ टू माइनस, है ना, ऐसे करके दे दिए। अब यहाँ पे निकालोगे तो एक्स क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। लेकिन मैं सिर्फ तुमको ओ टू दे देता हूँ और पूछता हूँ इसका Oxidation Number क्या है, तो तुम बोलोगे क्या कि भाई इसको एक्स मान लीजिए और कोई चार्ज नहीं है यहाँ पे, तो टू एक्स इजिकल टू क्या हो जाएगा, जीरो। तो एक्स इजिकल टू क्या हो जाएगा, जीरो। मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन का Oxidation Number क्या है, जीरो है। तो फ्री स्टेट वालों का हमेशा Oxidation Number क्या होता है, जीरो होता है। ये फ्री स्टेट में है, लेकिन अगर यही मैं बोल देता एन ए प्लस, तो ये फ्री स्टेट में नहीं है, है ना। अभी इसका Oxidation Number निकालोगे तो इसको एक्स मानो, एक्स इजिकल टू क्या हो जाएगा, प्लस वन, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो मैंने तीन चीज आपको बताया जो कि थोड़ा सा अलग था, है ना। अलग क्या था, चीजें सेम ही है, रूल को फॉलो कर रहा है, बस थोड़ा सा अलग है क्योंकि उसका नेचर अलग है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट रियल मेथड क्या है। ये तो मैंने मैथमेटिकल वे से बता दिया कि आप Oxidation Number कैसे निकाल सकते हो। रियल मेथड क्या होगा, कैसे ये, ये वर्क कैसे कर रहा है, है ना, एक्चुअली में वर्क कैसे कर रहा है, what is the real method to, uh, calculate the Oxidation Number, ठीक है ना। रियल मेथड देखते हैं। एक्चुअल में ये पहला जो मेथड था वो तो क्या था, सिंपल सा मेथड था, जस्ट आप Oxidation Number को वैलेंसी से कैलकुलेट कर लिए, वो सब सही था। लेकिन रियल मेथड क्या होता है, रियल मेथड को देखना है मेरे को, समझना है उसको। चलो, तो रियल मेथड को समझने से पहले थोड़ा सा आप समझिए इलेक्ट्रोनिगेटिविटी को, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी को, है ना, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी को। ये इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होता है भाई? तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी जो होता है उसको बहुत लोग ई एन से भी दिखाते हैं, ई एन, है ना, tendency of non metal to seek the electrons towards itself, है ना, tendency of non metal to seek the electrons towards itself, अपनी तरफ खींचने का। जैसे कोई नॉन मेटल है, ये एन है और ये नॉन मेटल क्यू है, है ना। अब मान लो कि ई एन के मामले में एन ज्यादा है क्यू से, और बताओ ये बॉन्ड कैसे बना होगा, ये एक इलेक्ट्रॉन दिया होगा अपना और ये भी एक इलेक्ट्रॉन अपना दिया होगा, बीच में होना चाहिए था, लेकिन ये क्या किया, ये थोड़ा सा खींच रहा है इसको, इलेक्ट्रॉन को। तो जब खींच रहा है तो बेसिकली क्या हो, क्यों खींच रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ये ज्यादा है, है ना, तो अपनी तरफ ज्यादा रखेगा इलेक्ट्रॉन को, मतलब इलेक्ट्रॉन का बहुत सारा हिस्सा एन के तरफ ज्यादा रहेगा, रहना चाहिए था बीच में, लेकिन एन अपनी तरफ खींच लेगा, इसको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं, सिंपल सा है। आपको याद होगा थोड़ा सा, तो आपने पीरियोडिक टेबल पढ़ा था, है ना, और पीरियोडिक टेबल में आपने ये पढ़ा था कि अगर इधर की तरफ जाओगे तो ई एन इंक्रीज करता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करता है, और ऊपर की तरफ जाओगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या करता है, इंक्रीज करता है। यही पढ़ा था ना आपने, है ना, यही पढ़ा था आपने। वैसे ई एन का एक जनरल मेथड याद रख लीजिए, सबसे ज्यादा फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है, है ना, उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद नाइट्रोजन, उसके बाद क्लोरीन, और तभी कोई आता है, उसके आगे कोई आता है। एकदम ये जनरल मेथड याद रख लीजिएगा, है ना, ये जनरल मेथड हमेशा याद रखना चाहिए आपको, ठीक है। उसके बाद ही कोई आता है, उसके पहले कोई नहीं आता है, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा, थोड़ा सा सा-, ध्यान दीजिए, क्लोरीन के बाद ही कोई आएगा, है ना। कार्बन और हाइड्रोजन में कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के मामले में कार्बन ज्यादा है किससे, हाइड्रोजन से, है ना। कार्बन ज्यादा है किससे, हाइड्रोजन से। क्यों मैं ये सब कर रहा हूं, बहुत लोग सोच रहे होंगे सर क्या आप पगला रहा है मास्टरवा, है ना। तो ऐसा इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इसका जरूरत है, क्योंकि थोड़ा सा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को मैं एग्जांपल्स लूंगा और आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इतना आप ध्यान रखिए कि अगर मैंने बोल दिया कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, है ना, और, अ, नाइट्रोजन, है ना, इसमें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कौन है, तो देखो लिस्ट देखो, F O N C L के बाद ही कोई आता है, ये तो पहला लिस्ट है, तो इतना तो पता चल गया F O N C L में यहाँ पे ओ है फिर एन है, और कार्बन हाइड्रोजन में कौन ज्यादा होता है, कार्बन फिर हाइड्रोजन, ध्यान रखिए ऐसे लिस्ट में याद रखिएगा। फिर मैंने बोल दिया नहीं सी एच ओ एन तो है ही, यहाँ पे सल्फर भी कर दो क्लोरीन भी कर दो। अब बताओ, अब दिक्कत हो गया, ठीक है, और सॉरी पहले वाला क्वेश्चन ही आ गया, चलो यहाँ पे मैं ऐसा कर देता हूँ, है ना, चार ही रखता हूँ। तो बताइए अब O N H C L देख लिए, तो पहले तो ओ होगा, देखो लिस्ट के हिसाब से पहले, पहले ओ फिर एन फिर सी एल, उसके बाद ही कोई आएगा तो उसके बाद ही सल्फर आएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में छोटा छोटा कंपाउंड्स हम लोग देख लिए कि कौन कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक है ना, क्योंकि ये सब यूज होने वाला है। जैसे देखो तुम निकाले थे एक मेथड से, मैंने बोला था आपको सबसे पहला क्वेश्चन एच टू फोर किया था मैंने, है ना, और मैंने बोला था आपको कि एस का अगर निकालना है तो क्या करना है, इसको एक्स मान लेना है। और बोलते थे ऐसे टू इंटू वन, है ना, plus x plus four into minus two is equal to क्या, जीरो। तो बताओ यहां से two plus x minus eight is equal to क्या, जीरो, तो एक्स इक्वल टू क्या होता था, प्लस सिक्स। ये भी सही है, कोई गलती नहीं है इसमें, लेकिन ये आया कहाँ से, ये रूल कहाँ से आया उसको देखो, ये रूल यहाँ से आया। एक्चुअल में हम लोग एच टू एस ओ फोर का स्ट्रक्चर देखते हैं, स्ट्रक्चर क्या है। अभी तो स्ट्रक्चर आपको याद करना पड़ेगा, ये स्ट्रक्चर आप सीखोगे कब, केमिकल बॉन्डिंग में, है ना, अभी तो याद करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसका स्ट्रक्चर बनाता हूँ, एच ओ, ये याद करने की भी जरूरत नहीं है, आप बस समझिए इसको।
ये होता है इसका स्ट्रक्चर, है ना। अब देखो हमको निकालना है सल्फर का, तो हमको सल्फर से मतलब है। देखो तो थोड़ा सा ध्यान से, इसका जो दो इलेक्ट्रॉन होगा, ऑक्सीजन सल्फर में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है भाई? ऑक्सीजन और सल्फर में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है ना, तो ऑक्सीजन अपनी तरफ खींचेगा, है ना, ऑक्सीजन अपनी तरफ खींचेगा। तो जैसे ही एक पेयर खींचा तो इसके खींचने से माइनस वन चार्ज इस पे लग गया कि भाई जो अपनी इलेक्ट्रॉन लेता है वो निगेटिव चार्ज और जो इलेक्ट्रॉन देता है वो पॉजिटिव चार्ज, तो यहाँ पे एक प्लस चार्ज इस पे लग गया, है ना, इसके कारण से। अब देखो उसी तरह से ये भी करेगा, यहाँ भी ऑक्सीजन खींचा एक पेयर, तो उसके कारण से एक माइनस यहाँ पे और एक प्लस यहाँ पे इस पे लग गया, और सल्फर के पास एक प्लस। यहाँ पे देखो दो पेयर है क्योंकि दो बॉन्ड है ना, तो यहाँ पे दो पेयर खींचा तो ये माइनस टू हो गया और इसके कारण से ये प्लस टू सल्फर के पास हो गया, है ना। उस तरह से यहाँ पे देखो दो पेयर, दो पेयर खींचा ये माइनस टू, तो यहाँ पे क्या हो गया प्लस टू। अब तुम ध्यान से देखो कि तुमको पूछा गया Oxidation Number ऑफ सल्फर, देखो तो एक प्लस चार्ज, दो प्लस चार्ज, तो एक दो, दो चार और दो छह, छह प्लस चार्ज। देखो यहां से आता है वो, ठीक है। कुछ और कंपाउंड्स करते हैं तो आपको पता चलेगा, ठीक है। जैसे मान लो तुमको H two S O three ही है, या मान लो तुमको H two S O seven दिया है, है ना, H two S two O seven, तो अब बताओ H two S two O seven दिया है तो क्या करोगे? सिंपल सा है एकदम। देखो सल्फर का निकालना है, two into one plus two x plus seven into minus two is equal to zero. तो ये क्या हो जाएगा, two plus two x minus fourteen is equal to zero. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, two x is equal to plus twelve, तो x equal to plus six. ये तो आपको पता है, लेकिन ये आया कहाँ से, रियल मेथड इसका क्या है? तो चलिए इसका स्ट्रक्चर बनाइए H two S two O seven का, है ना, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड या ओलियम बोलते हैं इसको। इसका स्ट्रक्चर ऐसे बनेगा, देखिए तो चलिए, है ना, ऐसा बना दिया मैंने। अब बताओ, देख रहे हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यही है स्ट्रक्चर। ऑक्सीजन ज्यादा, इलेक्ट्रोनेगेटिव एक बॉन्ड है तो यहाँ पे एक प्लस चार्ज, दो बॉन्ड है यहाँ पे तो दो प्लस चार्ज, यहाँ भी दो बॉन्ड, दो प्लस चार्ज, एक बॉन्ड, एक प्लस चार्ज, है ना। फिर यहाँ भी वैसे ही होगा, एक प्लस चार्ज, एक प्लस चार्ज, दो प्लस, और यहाँ भी दो प्लस, ठीक है। अब देखो इसके पास भी टोटल प्लस सिक्स, इसके पास भी प्लस सिक्स, लेकिन यहाँ तो दो सल्फर है ना, दो सल्फर है, ठीक है। तो छः छः कितना हो गया, बारह, तो two x is equal to कितना हो जाएगा, बारह, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, प्लस सिक्स। या ऐसे भी देखिए, एक सल्फर के पास प्लस सिक्स है, दूसरे के पास प्लस सिक्स है, तो एवरेज जो होगा वो प्लस सिक्स ही होगा, ठीक है।
इससे फायदा क्या होता है? फायदा क्या होता है? फायदा बहुत सारा है, चलिए आपको मैं बताता हूँ फायदे के बारे में। फायदा ये है, जैसे मैंने बोला आपको, है ना, मैंने बोला आपको एनिलीन, आगे खूब सारा Oxidation Number पढ़ोगे तो बेसिक है तो छोटे छोटे चीज बताओ। एनिलीन बोलते हैं, एक कंपाउंड है जिसको एनिलीन बोलते हैं। एनिलीन ऐसा होता है, देखो ये एनिलीन है ना, एनिलीन। अब देखो ये एनिलीन है, ये क्या है बेसिकली? बेंजीन रिंग है, पता है ना, बेंजीन रिंग। उससे मतलब नहीं है, अब आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, उससे बिल्कुल भी लेना देना इसमें नहीं है। अब देखिए छोटा सा, इसको छोड़िए, इसको नहीं समझिए, बस इतना समझिए कि यहाँ पे कार्बन होगा, सारे जगह कार्बन होगा, है ना, सारे जगह इसके कॉर्नर कॉर्नर्स पे कार्बन होगा, ये सब आपको पता है, है ना। और देखो ये कार्बन है और ये नाइट्रोजन है, और ये ऐसा बॉन्ड बनाता है, ये लोन पेयर इसके पास, ठीक है ना। स्ट्रक्चर के बारे में मत सोचिए, बस सोचिए Oxidation Number हमको निकाल सीखना है, ठीक है ना, सब चीज दिया रहेगा अभी तो आपको। अब देखिए ये आपका एनिलीन हो गया। अब एनिलीन है तो कार्बन नाइट्रोजन में कौन इलेक्ट्रोनिगेटिव है भाई? ये तो पक्का है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के मामले में अगर देखा जाए तो यहाँ कितना एलिमेंट्स दिख रहा है? कार्बन दिख रहा है, नाइट्रोजन दिख रहा है, हाइड्रोजन दिख रहा है, यही तीन दिख रहा है ना। इतना तो पता है कि एफ ओ एन सी एल के बाद ही कोई आता है, ये तो पता है आपको। तो सबसे पहले तो नाइट्रोजन हो गया, और कार्बन हाइड्रोजन में मैंने बताया है कार्बन ज्यादा होता है हाइड्रोजन से। चलिए ये तो आपके पास रूल हो गया। तो नाइट्रोजन ज्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे देखिए, है ना, नाइट्रोजन इधर की तरफ खींचेगा, और नाइट्रोजन जैसे ही इधर की तरफ खींचेगा तो यहाँ प्लस वन चार्ज, और यहाँ पे जो खींचा है वो माइनस वन चार्ज, है ना। अब नाइट्रोजन हाइड्रोजन में कौन खींचेगा? तो नाइट्रोजन हाइड्रोजन में नाइट्रोजन खींचेगा, तो ये खींचेगा तो माइनस वन चार्ज और यहाँ पे प्लस वन चार्ज, ये भी खींचेगा तो माइनस वन चार्ज और यहाँ पे प्लस वन चार्ज। अब बताओ नाइट्रोजन के पास Oxidation Number कितना हो गया? तो minus one minus one minus one कितना हो गया Oxidation Number of nitrogen? Minus three. तो ऐसे क्वेश्चंस में बनाने में ये सब मेथड काम करता है, और ये स्टैंडर्ड मेथड है, है ना। वो नंबरिंग वाला मेथड है, कंपाउंड्स आए तो नंबरिंग वाला मेथड यूज कीजिए, लेकिन इस तरह का कंपाउंड आ जाए तो ये सब मेथड ही काम करेगा आपका, उसमें आप बहुत, अ, चक्कर में पड़ जाइएगा, ठीक है। चलिए और देखते हैं। जैसे मान लो तुम्हारे पास है नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन है ना, नाइट्रोबेंजीन। तो नाइट्रोबेंजीन कैसा होता है बाबू? ऐसा होता है, देखो ऐसा होता है नाइट्रोबेंजीन। अब बताओ एकदम नाइट्रोबेंजीन है तो नाइट्रोबेंजीन का स्ट्रक्चर में अगर बनाऊं तो इतना तो पता है छह कार्बन होगा, है ना, और यहां पे जुड़ा हुआ है एन ऐसा होता है, है ना। अब बोलोगे सर ये सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड तो देखे है, इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बोलते हैं बाबू? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। इसके लिए टेंशन मत लो, आपको समझ में आ जाएगा। Coordinate bond same as double bond की तरह होता है। डबल बॉन्ड की तरह क्यों बोला मैंने? तो इसका मतलब अगर ये दो दिख रहा है और नाइट्रोजन ऑक्सीजन में नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये पता है आपको, एफ ओ एन सी एल याद कीजिए, है ना। तो ये खींचेगा तो ये माइनस टू, तो यहाँ पे प्लस टू होता था। उस तरह से ये भी अगर खींचेगा ना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है तो एक coordinate bond minus two charge लेता है, है ना, खींचता है, और यहाँ पे भी प्लस टू, और कार्बन नाइट्रोजन में नाइट्रोजन माइनस वन। तो अब बताओ यहाँ पे Oxidation Number ऑफ नाइट्रोजन कितना हो गया? तो टू टू तो फोर हुआ, लेकिन माइनस वन लग गया तो क्या हो जाएगा, प्लस थ्री हो गया। देखो तो एक ही जगह यहाँ पे नाइट्रोजन का माइनस थ्री था और यहाँ पे कितना था, प्लस थ्री था। समझ में आई बात? समझ में आई? चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं। कुछ और कंपाउंड्स, जैसे छोटे-छोटे कंपाउंड्स और कर लेते हैं, है ना। कुछ और कंपाउंड्स है, जैसे आपका आ गया कार्बन सब ऑक्साइड, है ना। बेसिक है तो छोटे-छोटे मैं कंपाउंड्स आगे से उठा के ला रहा हूं, है ना, क्योंकि आपको पढ़ना है ना, थोड़ा सा लेवल से पढ़ना होगा, अदरवाइज पढ़ने से कोई फायदा नहीं है। मेडिकल इंजीनियरिंग करना है, बोर्ड भी करना है, तो बोर्ड के लिए भी ये सब बेसिक चीज जो है वो स्ट्रांग रहेगा आपका, तभी बोर्ड में आप 90% से एबव मार्क्स सोच सकते हो, है ना। बेसिक चीज है ये सब एकदम। चलिए ये होता है स्ट्रक्चर भाई, देख लीजिए कार्बन सब ऑक्साइड। कार्बन का निकालना है तो देखो अब ये दोनों तो सेम सेम है, तो इसका इलेक्ट्रॉन तो सेम सेम रहेगा ना, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ना ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, भाई दोनों तरफ सेम सेम आदमी है, दोनों एक ही, दोनों अपने ताकत से खींच रहा है, तो इलेक्ट्रॉन तो बीच में रहेगा, इसमें भी इलेक्ट्रॉन बीच में रहेगा, कोई ना खींचेगा ना। लेकिन यहाँ पे आके ऑक्सीजन खींच लेगा माइनस टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस टू, है ना। उसी तरह से इसका Oxidation Number बताओ जीरो होगा, क्योंकि ना ये खींच रहा ना ये खींच रहा, तो इसका Oxidation Number जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर यहाँ पे माइनस टू और यहाँ पे प्लस टू, है ना। बताओ एवरेज कितना होगा बाबू, एवरेज निकालोगे, है ना, तो एवरेज कितना हो जाएगा देख लो, प्लस टू प्लस जीरो और प्लस टू, और कितना है यहाँ पे, ऐसे ऐसे लोग तीन लोग हैं, तीन कार्बन में बटेगा ना, तो कितना हो जाएगा plus four by three average. देखो आसानी से निकल गया, है ना, ये आपको निकालने आता है एवरेज। चलिए और भी कंपाउंड देख लेते हैं छोटा छोटा, है ना, जो इंपॉर्टेंट, अ, पूछा जाता है, ये सब क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। जैसे एक बार क्वेश्चन ऐसे आया था, देखिए जैसे बोला था कि ये है आपका एनिलीन, है ना, और ये चेंज हो गया नाइट्रोबेंजीन में, या मान लीजिए सॉरी ये NO2 है और ये NH2 में चेंज हो गया, ऐसे। चेंज इन Oxidation Number पूछ रहा है, है ना, चेंज इन Oxidation Number, कैसे Oxidation Number चेंज करेगा? तो आपको पता है अभी इसका निकाला था मैंने प्लस थ्री और इसका निकाला था मैंने माइनस थ्री, अभी थोड़ी देर पहले निकाला था, ठीक है। तो चेंज इन Oxidation Number क्या होता है? कोई भी चेंज जो होता है वो होता है फाइनल में से इनिशियल को घटाना, है ना, यही ना करते हो हमेशा, जो फाइनल हुआ रिजल्ट उसमें से इनिशियल घटा दिए तो चेंज निकल जाता है। तो Oxidation Number का चेंज कैसे निकलेगा? फाइनल कितना है माइनस थ्री, है ना, और इनिशियल कितना है प्लस थ्री, तो minus three minus three total कितना हो गया भाई माइनस सिक्स, है ना, तो चेंज निकल गया। आगे देखते हैं थोड़ा सा और कुछ कुछ रिजल्ट्स। अब ये सब निकालने के बाद आप सारा चीज सीख गए, है ना, आप देख लिए कि कैसे निकलता है, सारा चीज आप लगभग सीख गए, है ना, सारा चीज आप देख लिए कैसे आप, अ, ट्रिक से निकाल सकते हो मैथमेटिकली, है ना, रियल मेथड क्या होता है, कार्बन वाले का कैसे निकालेंगे ये सब भी देख लिए, कुछ कुछ, अ, ब्लीचिंग पाउडर वगैरह सब भी देख लिए, अमलगम्स देख लिए। अब देखिए एक्सेप्शन भी है कुछ यहाँ पे, है ना, कुछ कुछ एक्सेप्शंस भी है। एक्सेप्शन क्या है? तो पहला है एक्सेप्शन कैरोज एसिड, है ना, कैरोज एसिड सी आर ओ फाइव। इसमें एक्सेप्शन क्या है भाई? क्रोमियम का निकालिए तो पहले उस वाले मेथड से, ट्रिक से, तो देखिए ये एक्स मान लोगे, फिर बोलोगे पाँच ऑक्सीजन है, five into minus two is equal to zero बोलोगे, है ना, और फिर x equal to plus ten बोलोगे, है ना। भाई गलत है, टेन नहीं होगा, गलत है, यहाँ पे एक्सेप्शन है। तो क्या एक्सेप्शन है? तो इसके रियल मेथड में जाओ, रियल मेथड तो आंसर सही देगा ना। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर, देखो ऐसा स्ट्रक्चर होता है। अब पूछो कि क्या आंसर होगा, तो भाई क्रोमियम ऑक्सीजन में तो ऑक्सीजन ज्यादा होगा, यहाँ भी ऑक्सीजन, यहाँ भी खींचा ऑक्सीजन, यहाँ भी खींचा, और यहाँ पे दो ऑक्सीजन, तो ये खींचा तो माइनस वन यहाँ पे, प्लस वन यहाँ पे, ये खींचा तो माइनस वन यहाँ पे, प्लस वन यहाँ पे, ये माइनस वन यहाँ पे, प्लस वन यहाँ पे, माइनस वन प्लस वन यहाँ पे, सॉरी माइनस वन नहीं, ये दो बॉन्ड है तो माइनस टू और ये प्लस टू होगा, माइनस वन और प्लस वन। अब देखो तो इसके पास कितना आ गया Oxidation Number, देखो तो एक दो तीन चार, चार दो छः। तो ध्यान रखिएगा इसका Oxidation Number दस ना होके कैरोज एसिड का हमेशा Oxidation Number क्या होता है, प्लस सिक्स होता है। ये एक्सेप्शन है, हमेशा ध्यान रखना है आपको, या ऑलवेज एकदम याद रखिए।
हमेशा आपका छः होना चाहिए। और जो मैं पढ़ा रहा हूँ, बोला मैंने, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाता है। लेक्चर पूरा बनाइएगा, पढ़ना है आपको मन से, ठीक है। एक एक चीज़ मैं पढ़ाता हूँ, हर चीज़ एकदम पूरा प्लान करके, है ना। अब देखिए दूसरा, दूसरा है मार्शल्स एसिड, ठीक है, दूसरा है मार्शल्स एसिड, ठीक है। ये मार्शल्स एसिड क्या होता है, H two S two O eight, है ना, H two S two O eight. इसमें क्या फर्क देखिए, ओ सॉरी, ये कैरोज एसिड नहीं है, हम्म, थोड़ा सा इसको नाम को सही कर लीजिए, ये कैरोज एसिड नहीं है, एक्चुअली ये क्रोमियम पेंटाऑक्साइड है। बस सारा चीज़ सही है, नाम इसका थोड़ा सा आ, मेरे को हुआ। तो क्रोमियम पेंटाऑक्साइड पहला आप देख लिया आपने, मार्शल एसिड देखिए H two S two O eight. जब मैं मार्शल एसिड देखा तो मेरे को याद आया, ये ऐसा होता है। आप बताओ ये कंपाउंड है, गिन लो, तीन तीन छः दो आठ, ठीक है। इसको बोलते हैं पेरोक्सी लिंकेज। ध्यान रखना, जब भी दो ऑक्सीजन साथ में रहेगा तो इसको बोलते हैं पेरोक्सी लिंकेज। बहुत बार क्वेश्चन पूछ देता है कि मार्शल एसिड में पेरोक्सी लिंकेज होता है कि नहीं होता है, तो देख लीजिए आंसर आपके सामने होता है, ठीक है। अब देखिए अगर ऐसे निकालते तो क्या प्रॉब्लम आती वो देख लो। अगर ऐसे निकालते तो मैं बताता हूं आपको, अगर ऐसे निकालते तो कितना आता आपका, two plus two x minus sixteen equal to zero, two x equal to sixteen fourteen x plus seven आता, लेकिन सेवन नहीं होता है, ध्यान रखिएगा सेवन नहीं होता है, इसका सेवन नहीं होता है। तो क्या होता है, तो देख लीजिए यहाँ से, minus one plus one, minus two plus two, plus two minus one, यहाँ से वैसे कीजिए, minus two plus two minus one plus one minus two plus two, जैसे करते हो वही माइनस वन प्लस वन। और देखो इसका भी छः आया, इसका भी छः आया, तो एवरेज कितना हो जाएगा बाबू, एक का छः, दूसरे का भी छः और है दो लोग, तो एवरेज कितना हो जाएगा, छः ही ना हो जाएगा, देख लो। इसका Oxidation Number छः होता है, तो जो जो एक्सेप्शन है उसका Oxidation Number छः ही है, है ना। इसका दस बता रहा था लेकिन इसका छः था, इसका क्या, इसका सात बता रहा था लेकिन इसका भी छः है, है ना। दूसरा एक्सेप्शन, तीसरा एक्सेप्शन देखिए, तीसरा एक्सेप्शन कैरोज एसिड देख लेते हैं। एक्चुअली कैरोज एसिड का मैंने फॉर्मूला अलग हो गया था, H two S O five बोलते हैं इसको, है ना, Caro's acid H two S O five. देखिए अगर ऐसे निकालिएगा तो क्या आएगा, two plus x plus five into minus two is equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आता है, ten minus two that is plus eight, है ना, लेकिन एट नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, ये गलत है। क्या दिक्कत है यहाँ पे, तो देख लीजिए, इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए, ये होता है। अब फिर आपसे कोई पूछेगा कि इसमें पेरोक्सी लिंकेज होता है कि नहीं होता है, देख लीजिए भाई, है पेरोक्सी लिंकेज, है ना, इसको पेरोक्सी लिंकेज बोलते हैं। जब दो ऑक्सीजन एक साथ रहेगा तो पेरोक्सी लिंकेज बोलते हैं। अब ध्यान से देखो, इसमें तुम देखें कि कैरोज एसिड है, यहाँ पे ये लिया माइनस वन प्लस वन, ये दो, दो बॉन्ड है तो माइनस टू प्लस टू, ये दो bond minus two plus two, ये माइनस वन प्लस वन, है ना। अब बताओ तो कितना हो गया, मेरे ख्याल से छः हो गया। तो इसका भी आंसर जो होता है एच टू एस ओ फाइव जो है वो प्लस एट ना होके प्लस सिक्स होता है, ये याद रखिएगा, ये भी एक्सेप्शन है। चौथा एक्सेप्शन देखिए, और सारा एक्सेप्शन रियल मेथड से होता है, इसके, इससे नहीं कैलकुलेट करना, ये चार कंपाउंड्स है और बहुत बार पूछे जाते हैं, क्योंकि आपको पता है एक्सेप्शन ही ज़्यादा लोग पूछता है, क्योंकि लोगों को जो एक्सेप्शन याद नहीं रहते हैं ना, वो तो जनरल मेथड्स याद कर लेते हैं और फटाक फटाक निकाल के बताते रहते हैं, तो एक्सेप्शंस लोग ज़्यादा आपसे पूछेगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अगला एक्सेप्शन है जो फोर्थ में, वो देखिए, वो है के थ्री सी आर ओ एट, है ना। तो के थ्री सी आर ओ एट का भी ध्यान रखिएगा, अगर ऐसे निकालिएगा तो कितना आएगा, three plus x plus eight into minus two is equal to zero. यहाँ से एक्स निकालेगा तो आठ दूनी सोलह में से तीन गया कितना, तेरह, ये तेरह आएगा, लेकिन एक्चुअली में तेरह नहीं होता है, ठीक है ना। इसका भी वही रीजन, रीजन सेम है और प्लस सिक्स होता है। तो आपके चार एक्सेप्शन हो गए, कौन कौन से, और ध्यान रखिए थोड़ा सा रिजल्ट बना के एकदम याद रखिए कि चार एक्सेप्शन है मेरे और कौन कौन से एक्सेप्शन है जो जनरली पूछे जाते हैं, है ना। लेकिन हमको नहीं लगता है मैंने कुछ छोड़ा है, सारा लगभग आपको लिखवा दिया है, है ना। रिजल्ट पहला सी आर ओ फाइव, इसका भी प्लस सिक्स होता है, ध्यान रखिएगा। दूसरा H two S two O eight, इसका भी प्लस सिक्स होता है, मार्शल्स एसिड बोलते हैं इसको। तीसरा H two S O five, इसको कैरोज एसिड बोलते हैं, इसका भी प्लस सिक्स होता है। और चौथा पोटेशियम क्रोमियम ऑक्साइड, इसका भी प्लस सिक्स फिक्स्ड होता है। तो ये चार एक्सेप्शंस है ना, ध्यान रखिएगा, उससे सॉल्व नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए, लगता है मैंने आपको सारा Oxidation Number का कॉन्सेप्ट बता दिया, लेकिन एक चीज छोड़ के, Oxidation Number of complex compounds, coordination compounds, ठीक है, Oxidation Number of coordination compounds, उसको देखिए थोड़ा सा समझिए। Oxidation Number of coordination compounds, या बहुत लोग इसको कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स बोलते हैं, ठीक है, इसको भी समझिए, थोड़ा सा आसान है बहुत, इसके लिए थोड़ा सा याद कर लीजिए।
अगर कहीं सी एन दिख गया तो उसका वैलेंसी यूज करना है माइनस वन, सी ओ दिख गया तो उसका यूज करना है जीरो, याद रखिए। एस सी एन दिख गया तो इसका यूज करना है माइनस वन, सी एल तो माइनस वन होता ही है, बी आर माइनस वन होता ही है, एफ माइनस वन होता ही है, आई आयोडीन माइनस वन होता ही है। ये सब थोड़ा सा आपको ध्यान रखना चाहिए। एन ओ टू कहीं दिख गया माइनस वन, है ना। और मैं बता देता हूँ थोड़ा थोड़ा जो चीज़ आपको जनरल चीज़ें हैं अब वो आपको ध्यान रखनी चाहिए। कहीं पे वाटर दिख गया, एच ओ एच टाइप का, एच ओ एच, वाटर को एच ओ एच भी लिखते हैं, बहुत लोग इसको एच टू ओ भी लिखते हैं, उसका जीरो होगा। कहीं पे एन एच थ्री दिख गया जीरो, है ना, एन ओ दिख गया प्लस वन, है ना, ठीक है, एन टू ओ दिख गया, सॉरी, आ, कोई भी जैसे कंपाउंड और ले लो, हम्म, जो कि इम्पोर्टेंट हो आपका, है ना, एस ओ फोर दिख गया माइनस टू, है ना, एस ओ थ्री दिख गया minus two, N O three या आपका N O two, N O three दिख गया माइनस वन, है ना, P O four minus three देख लेना, P O three minus three, P O two minus three, या दो, दो एक ही रहने दीजिए, जो पूछा जाता है मैं वही बता रहा हूँ आपको। C L O four minus one, ये सब आपको देख लीजिए। जनरली तो यही सब यूज़ होगा, यही सब में रह जाता है ज़्यादातर क्वेश्चन, है ना, यही सब में रह जाता है ज़्यादातर क्वेश्चन, लेकिन आप देख लीजिए, है ना, बाद बाकी सारा ही वही चीज़ यूज़ करना है। तो देख लीजिए, ध्यान से देखिए इसको। अब मैं बताता हूँ आपको कैसे निकालते हैं कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, किसको बोलते हैं। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता कैसा है, जैसे कोई एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ, बस उसको समझिए। अभी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड ट्वेल्थ में पढ़ाऊंगा मैं अच्छे से, लेकिन इसको समझिए। जैसे हो गया आपको K three F E C N six, है ना, ऐसा कोई कंपाउंड दे दिया, तो ये कंपाउंड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहलाता है। ये जो देख रहे हो दोनों, इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, इसको बोलते हैं सेंट्रल मेटल। यहाँ पे जो होता है सेंट्रल मेटल होता है, और इसी का Oxidation Number निकालना होता है। ये जो है इसको बोलते हैं लिगैंड्स, ठीक है ना, लिगैंड्स बोलते हैं। और ये जो है ये तो सिंपल सा आयन है ना, ये सिंपल सा आयन है ना, ध्यान रखिएगा। तो ऐसा अगर कंपाउंड मिले कहीं भी तो उसको क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए इसका कैसे निकालेंगे Oxidation Number, ठीक है, उसको देखते हैं थोड़ा सा। तो Oxidation Number निकालने के लिए कुछ करना ही नहीं है ज़्यादा आपको, जिससे इसका निकालना है एफ ई का, तो क्या है तीन, और पूरे कंपाउंड पे देखो जीरो चार्ज है, यह ध्यान रखना है ना, तो इक्वेट जीरो से करना है। थ्री इंटू वन प्लस, यहाँ पे इसको क्या मान लेंगे एक्स प्लस छः साइनाइड आयन, तो six into minus one is equal to zero, क्योंकि साइनाइड का माइनस वन था, याद कीजिए। तो three plus x minus six equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, प्लस थ्री, एकदम आसान सा। और देख लेते हैं, जैसे मैंने आपको दे दिया H P T C L four, ऐसा दे दिया कुछ, आप बताओ तो कैसे निकालोगे इसका? प्लेटिनम का निकालना है, वन प्लेटिनम को एक्स और चार chloride minus one equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ से निकालोगे तो आ, ये हो जाएगा आपका एच टू कर दो यहाँ पे, है ना, टू, ये हो जाएगा आपका प्लस टू, है ना, ऐसे करके निकाल दीजिए। कुछ भी दे दिया मैंने आपको, दे दिया ऐसे करके, हम्म, जैसे यहाँ पे मैंने दे दिया आपको C R H O H का होल सिक्स और सी एल थ्री ऐसे दे दिया। अब बताओ कैसे निकालोगे? तो सिंपल सा है, इसका निकालना है तो एक्स मान लो, छः वाटर है तो सिक्स इंटू वाटर का जीरो होता है और प्लस तीन क्लोरीन तो three into minus one equal to zero, तो x minus three is equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बाबू, प्लस थ्री। एकदम सिंपल सा, अभी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इसको समझने का, लेकिन सिंस मैं आपको Oxidation Number पूरा पढ़ा रहा हूँ तो ये पूरा थ्रू आउट मैंने इलेवन ट्वेल्थ सबका पढ़ा दिया आपको, और देखिए कितना आसान है समझना, है ना, बहुत आसान है समझना। हो सकता है बहुत बार ऐसे ना दे के ऐसे दे दे, F E C N six और यहाँ पे फोर माइनस ऐसे दे दे। अब बताओ ऐसे कैसे निकालोगे? हो सकता है ऐसे ना दे के ऐसे दे दे, एन एच थ्री का होल फोर और प्लस प्लस ऐसे दे दे, है ना। तो क्या करोगे? तो सिंपल सा है, एफ ई का निकालना है एक्स, छः साइनाइड तो सिक्स इंटू माइनस वन, और ये पूरे कंपाउंड पे कितना चार्ज, माइनस फोर, तो माइनस फोर से इक्वेट कर देना है, जैसे उसमें वैसे ही इसमें माइनस सिक्स माइनस फोर, तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा बाबू, प्लस टू, है ना, प्लस टू आ जाएगा। यहाँ पे बताओ निकालना है तो एक्स प्लस फोर इसका जीरो होता है is equal to plus two, देख रहे हो पूरे कंपाउंड पे प्लस टू चार्ज, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, प्लस टू। कॉपर का कितना आ गया, प्लस टू आ गया। तो कितना आसान है वो समझ सकते हो तुम लोग, है ना। तो ये मेरा जो हुआ आपका लेक्चर वन जो है मेरा ये हो गया फाइनल। अब मैं इस पे पंद्रह क्वेश्चंस करता हूँ बैक टू बैक, पंद्रह क्वेश्चन, है ना। और उस पंद्रह क्वेश्चन के बाद आप मेरे को जाके स्टडी मटेरियल में जाइए, वहाँ से बेसिक केमिस्ट्री खोलिए, है ना, और बेसिक केमिस्ट्री खोलने के बाद उसमें जाइए डीपीपी सेक्शन में, और डीपीपी सेक्शन में डीपीपी वन मेरे को बना के पूरा आप कॉपी बना के, है ना, मेरे को दिखाएँगे, ठीक है। कॉपी भी बना के आप मेरे को दिखाएँगे, ईमानदारी से सारा क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करेंगे। इस, इस जो वीडियो देख रहे हो उसको दो बार देखो, अच्छे से नहीं समझ में आता दो बार देखो, है ना, टफ नहीं है ये। तो best way I can give you I have given you, है ना। अब ध्यान रखो, तुमको पढ़ना है तो तुमको पढ़ना थोड़ा सा मेहनत करना होगा। इस वीडियो को दो घंटा ध्यान से देखोगे और देखने के बाद तुरंत क्वेश्चन अटेम्प्ट करो दौड़ के, तब क्वेश्चन बनेगा। और जब एक बार क्वेश्चन बनेगा ना तब कॉन्फिडेंस आएगा, तो अगले लेक्चर से और मजा आएगा, है ना।
है ना। और धीरे धीरे मैं आपको मेरी लत लगा दूंगा, है ना, आपको फिर मेरा ही बात समझ में आएगा, वो तो धीरे धीरे होगा, है ना। दो तीन क्लास बाद आपको फील होने लगेगा कि मेरे को समझ में आ रहा है चीज़ें। लेकिन अभी क्या करना है, क्वेश्चन बनाना है। तो पंद्रह क्वेश्चन मैं बैक टू बैक अभी बना देता हूँ और स्पीड में बनाने की कोशिश करना है, है ना। अभी दस क्वेश्चन धीरे धीरे बनाओ, लेकिन उसके बाद फिर स्पीड बनाना शुरू करो, स्पीड अपना बढ़ाओ, क्योंकि यहाँ पे क्या करना है, मेडिकल और इंजीनियरिंग में क्या मायने रखता है। Board वाले नहीं, Board वाले तो आराम आराम से समझ समझ के बनाइए और कॉपी बनाइए, ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। लेकिन अभी तो आप इलेवेंथ में है तो आपको Board का टेंशन ज़्यादा है नहीं, है ना। तो चलिए आप भी वैसे ही कीजिएगा, Board वाले भी थोड़ा सा पढ़िए, है ना। क्या पता कल को थोड़ा सा मूड हो जाए, नहीं हम इंजीनियरिंग करेंगे, मेडिकल करेंगे, तो आप या एनडीए करेंगे या कुछ अच्छा करेंगे, है ना, तो आप भी पढ़ना स्टार्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि हम Board में है तो हमको तो लो ले पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। आपको भी पढ़ना उतना ही, सिलेबस सबका वही होता है, इसका क्वेश्चंस वास्ट है, आपको क्वेश्चंस थोड़ा सा कम करना है, है ना। अब देखिए नेक्स्ट बात समझिए, होता क्या है कि यहाँ पे क्या जरूरत है, पहले स्लो चलिए, इससे क्या होगा, आपका एक्यूरेसी बढ़ेगा। एक्यूरेसी मतलब आप एक्यूरेट बनाते हो। फिर फास्ट हो जाइए, क्योंकि स्पीड की भी जरूरत है, क्योंकि टाइम लिमिट है ना बाबू, आपको एक क्वेश्चन पे दो मिनट से ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो दो मिनट से ज़्यादा यहाँ पे अगर दो मिनट लगा रहे हो तो एग्जाम में तो और तीन मिनट लगेगा, क्योंकि वहाँ पे तो मेंटल प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा मेहनत करना है, उस पर स्पीड एक्यूरेसी पे वर्क करना है, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन से। आपको जो डीपीपी मिला है वो मेरे हाथ में है, है ना, देखिए वही डीपीपी है। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, उसको मैं बना रहा हूँ, ठीक है। जैसे पहला, तो पहला है कि in which of the following compounds the oxidation number of oxygen is positive. Oxidation number of oxygen is positive, कौन से कंपाउंड में Oxidation Number पॉजिटिव होता है? क्वेश्चन देखिए कैसे पूछता है। जैसे एच टू ओ टू दे दिया आपको, B N A two O two दे दिया, सी ओ एफ टू दे दिया और डी एच टू ओ दे दिया। अब क्या करना है, इसमें निकालना है सबका ऑक्सीजन का, क्योंकि ऑक्सीजन का पूछ रहा है तो सब में ऑक्सीजन का निकालिए। इसका निकालिएगा तो क्या आएगा, two into one plus two x equal to zero, तो यहाँ से two x equal to minus two, x equal to कितना आएगा, माइनस वन। इसका तो निगेटिव आ गया तो ये कट गया, है ना। इसमें निकालिएगा तो भी माइनस वन आएगा, आप निकाल के देख लीजिए, ये भी कट गया। इसमें निकालिएगा तो एक्स प्लस दो फ्लोरीन, और फ्लोरीन का माइनस वन होता है, फिक्स्ड होता है, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, प्लस टू। इसमें निकालेगा two plus x equal to zero, तो x equal to minus two, तो ये भी कट गया। आंसर कौन सा होगा, सी, ठीक है। तो बड़ा आसान सा है, देख रहे हो, बस आपने थोड़ा सा सीखा है तो ये सब Board वाला क्वेश्चन है छोटा छोटा। अभी और मैं बढ़ाऊंगा क्वेश्चन का लेवल, देखिए आप क्वेश्चन कैसे टफ होता है। जैसे मैंने शुरू में पढ़ाया तो आपको इजी लग रहा होगा, धीरे धीरे जैसे मैं बढ़ते गया तो टफ लगने लगा। तो बात वही है, जीरो से हीरो बनना इसी को बोलते हैं। हाँ, बोल रहा है conversion of K two C R two O seven to K two C R O four, K two C R two O seven convert कर गया K two C R O four में, है ना, K two C R O four में कन्वर्ट कर गया। अब बोला है the oxidation number of chromium, Oxidation number of chromium क्या हुआ? पहला रिमेन सेम, दूसरा बोल रहा है इंक्रीजेस, तीसरा बोल रहा है डिक्रीजेस, और चौथा डी देखिए क्या बोल रहा है, डी बोल रहा है नन। तो कैसे होगा बाबू, देखो तो सबसे पहले देखते हैं कि के टू और C R two O seven में क्या होगा Oxidation Number, तो निकालो two plus two x plus seven into minus two is equal to zero, मेरे ख्याल तो सिक्स आ गया है ना। यहाँ से निकालो तो मैं डायरेक्ट कैलकुलेट कर रहा हूँ, देखो चार दूनी आठ उधर गया, आठ में से दो गया छः, देखो तो है ना, अरे वही होगा ना, अभी भी छः ही है, तो छः है तो भाई क्या चेंज हुआ? नहीं चेंज हुआ, रिमेन सेम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे। तो क्वेश्चन कैसे भी घुमा के पूछ सकते हैं, जरूरी नहीं कि मैंने आपको पढ़ाया है Oxidation Number तो आपको, अ, सब Oxidation Number ही पूछे, ऐसे नहीं, ऐसे तो दिमाग, अ, लगा के पूछता है क्वेश्चन, है ना। क्वेश्चन इजी नहीं रहता है, क्वेश्चन को ट्विस्ट करवाया जाता है। Oxidation, uh, number of carbon in carbon suboxide, C three O two, carbon suboxide, अरे ये तो मैंने पढ़ाया आपको, अभी तो मैंने आपको लेक्चर में पढ़ाया था ये बात। कौन सा होगा? प्लस फोर बाई थ्री। एक बार फिर से देखना है तो फिर से देख लीजिए, आपको मैंने बताया था। इसका निकालेगा माइनस टू आएगा क्योंकि ये दो ले लेता है, ये भी दो ले लेता है तो माइनस टू, इसका जीरो। एवरेज कीजिए माइनस टू प्लस जीरो और plus minus two divide by three, कितना आएगा? प्लस फोर बाई थ्री। देखिए वही ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है। दिक्कत होती है थोड़ा सा स्पीड से, तो आप क्या कीजिए, बोलिए मेरे को कि सर थोड़ा सा और स्लो कीजिए, बहुत सारे बच्चे हैं इसमें पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा स्लो कीजिए, या फिर जिनको लगता है नहीं ये स्लो है तो बोल सकते हैं स्पीड कीजिए सर, और या जिनको लगता है नहीं सर तो एक तरीका मैं आपको बता सकता हूँ कि आप क्या कीजिए, वीडियो को पॉज करके, है ना, पॉज करके देखा कीजिए, है ना, तो आप उसको देख सकते हैं। क्वेश्चन फोर, क्वेश्चन फोर में है कि which atoms undergo a change in the Oxidation Number in the reaction, which undergoes a change in the Oxidation Number in the reaction, है ना, कौन सा इसमें से Oxidation Number में चेंजिंग होगा। तो पहला है, जैसे रिएक्शन दिया हुआ है टू के C L O three, to के सी एल और प्लस थ्री ओ टू, ऐसा दिया हुआ रिएक्शन। चलिए हमको क्या मतलब है, देख लेते हैं। ऑप्शन दिया हुआ है के एंड सी एल, K and O, C L and O, K C L and O. आप बताओ, मेरे को देख के बताओ किसका Oxidation Number चेंज हो सकता है क्या? चलो पोटेशियम का देखो, पोटेशियम का प्लस वन क्या होता है, फिक्स्ड होता है, चेंज हो ही नहीं सकता है। तो पोटेशियम वाला सारा काट दो, ऑप्शन कौन सा हो गया, सी। ये तो चालाकी से क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना। दूसरा तरीका है आप निकालो, है ना। यहाँ पे सीएल का निकालोगे तो कितना आएगा, यहाँ पे सीएल का अगर निकालोगे तो तीन दूनी छह में से एक गया, कितना, पाँच आएगा। यहाँ पे के का निकालोगे तो वन प्लस फिक्स तो फिक्स्ड ही है, है ना। ओ का निकालोगे तो माइनस टू आएगा। यहाँ पे देखो के का निकालोगे माइनस वन आएगा, सॉरी प्लस वन आएगा, और सीएल का माइनस वन आएगा। और यहाँ पे ऑक्सीजन का जीरो है, जीरो है ना। देखो two x is equal to क्या, इस पे पूरा जीरो, तो x is equal to zero. तो देख रहे हो सी एल एंड ओ का चेंज कर रहा है। ऑक्सीजन यहाँ माइनस टू था, यहाँ जीरो हो गया। सी एल यहाँ प्लस फाइव था, यहाँ माइनस वन हो गया। तो सी एल एंड ओ का चेंज कर रहा है, पोटेशियम फिक्स्ड रहता है। तो एक तरीका तो है आप दिमाग लगा के बनाओ, दूसरा तरीका है आप मेहनत करके बनाओ, है ना। चलिए फाइव फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में है the oxidation number and covalency of sulphur in asset molecule. Asset molecule, asset molecule क्या होता है भाई? अब देखिए आपके, अ, टीचर ने आपको कैसे पढ़ाया टेंथ में वो तो आप ही जाने, लेकिन थोड़ा सा अगर मेरे को बा, मेरी बात की जाए तो मैं नाइन्थ टेंथ में अगर पढ़ाता तो ये एसेट मॉलिक्यूल आपको पढ़ाता। एसेट मॉलिक्यूल एक्चुअली कुछ नहीं होता है, ये कुछ ऐसा होता है, है ना। Sulphur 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 sulphur, देखो ये एसेट मॉलिक्यूल, ये स्ट्रक्चर ऑफ, देख रहे हो तीन पाँच कितना हो गया, है ना, एसेट मॉलिक्यूल। ये है structure of sulphur, crown shaped होता है। कैसा होता है? क्राउन शेप्ड होता है, ठीक है। अब देखो क्या करना, Oxidation Number निकालना है तो Oxidation Number एसेट का निकालना है तो भाई एट एक्स और एसेट पे जीरो, तो एक्स इक्वल टू जीरो, ये तो समझ में आ गया जी। ये structure of sulphur crown shaped है ना। अब इसमें निकालना Oxidation Number तो जीरो होगा, तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, ये दोनों तो कट गया, है ना। कोवैलेंसी की बात की तो कोवैलेंसी कितना होता है, तो सल्फर का कोवैलेंसी अगर वैलेंसी की बात कर रहा है, है ना, तो सल्फर का कोवैलेंसी कितना होता है, माइनस टू, या फिर बहुत लोग इसको माइनस टू नहीं दिखा के टू भी बोलते हैं ना, टू, तो जीरो एंड टू कौन सा। अब बोलोगे सर एट क्यों नहीं हुआ, यहाँ तो आठ मॉलिक्यूल है, तो आठ इसको एटॉमिसिटी बोलते हैं, क्या बाबू इसको बोलते हैं एटॉमिसिटी, वो कितना है, आठ है। Number of atoms in a molecule is known as atomicity, आप पढ़े होगे उस, वो आठ मॉलिक्यूल है इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिक्स।
बोल रहा है A B and C are three elements, A B and C are three elements, है ना। इसमें ए का Oxidation Number दिया हुआ है कितना, प्लस टू, बी का दिया हुआ है प्लस फाइव और सी का दिया हुआ है माइनस टू, है ना, ऐसे करके दिया हुआ है। What could be the compound, कौन सा कंपाउंड होगा? ए टू बी सी का होल ट्वाइस, कौन सा कंपाउंड इसमें से पॉसिबल है? देखो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ए टू बी सी फोर का whole thrice C, A three B C four का whole twice D, A B C. अब इसमें से कौन सा पॉसिबल है बताओ, मेरे को बताना है आपको इसमें ए बी सी में कौन सा पॉसिबल है। तो आपको इतना जरूर पता होगा कि अगर Oxidation Number रखते हैं तो इस सब का सम जीरो आना चाहिए, क्योंकि सब न्यूट्रल कंपाउंड है। अब देखो दो ए है, ए का कितना है टू है, प्लस बी, बी सी का होल ट्वाइस है मतलब बी टू है दो, तो टू इंटू टू और टू इंटू फाइव सॉरी, दो बी है और एक का बी का पाँच है ना, प्लस दो सी है और सी का कितना है माइनस टू है। देखो तो जीरो आ रहा है क्या, तो मेरे को लगता है फोर प्लस टेन और माइनस फोर, नहीं टेन आ रहा है, ये तो नहीं होगा कंपाउंड पॉसिबल। अब देख लेते हैं इससे, two into two plus B कितना है इसमें, तीन बी है, देखो तो बी एक यहाँ पे और ब्रैकेट में तीन लगा तो तीन बी हुआ, तो थ्री इंटू फाइव प्लस चार तीन बारह, सी बारह है माइनस टू, देख ले जोड़ के, तो जोड़ोगे तो कितना आएगा देखो तो चार प्लस पंद्रह और माइनस चौबीस है ना, मेरे को नहीं लगता है उन्नीस, नहीं ये भी जीरो नहीं आया है ना। इसमें देख लीजिए थ्री इंटू टू प्लस दो बी है तो टू इंटू फाइव प्लस आठ सी है तो एट इंटू माइनस टू, ये कितना हो जाएगा बाबू देखो तो छः प्लस दस और माइनस सोलह, सोलह माइनस सोलह जीरो आ गया, ये मेरा आंसर हो गया, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो कितना आसान है क्वेश्चन पूछना, वो देखिए है कुछ नहीं, बस थोड़ा सा जो आपको कॉन्सेप्ट मैंने सिखाया कि इक्विवेलेंट जीरो के बराबर होना चाहिए, वो उल्टा करके पूछ दिया आपसे, अब आप सोचते रहिए अरे मास्टरबा तो ये नहीं पढ़ाया है ना, सारा चीज़ पढ़ाया हुआ है, क्वेश्चन वो सीधा टेढ़ा आड़ा टेढ़ा कैसे भी कर सकता है, आपके पास दिमाग होना चाहिए, यही तो दिमाग आपका चेक करता है कि आप पढ़ते कैसे हो, है ना। और जब तक क्वेश्चन नहीं बनाओगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगी क्या हो रहा है। जैसे पूछ दिया Oxidation Number of F E zero point nine four O है ना, ऐसे बोल दिया कि एफ ई का Oxidation Number कितना होगा, तो कैसे करेंगे, सिंपल सा है एकदम। ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, या तो प्लस टू बोलो या तो two hundred by ninety four बोलो या तो 94 बाई 200 बोलो या प्लस वन बोलो, ऐसे। तो क्या करना है, ऐसे यहाँ पे 0.94 एक्स हो जाएगा, अरे होगा, एक रहता तो वन एक्स करते थे, zero point nine four x plus minus two is equal to zero, तो यहाँ से zero point nine four x is equal to क्या हो जाएगा टू, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा two by zero point nine four, ये पॉइंट ऊपर गया तो कितना हो जाएगा दो सौ बाई नाइन्टी फोर। देखो कौन सा बी ऑप्शन, ये आसान है, है ना, बहुत आसान है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में क्या है आपका, C A C O, C A O C L two में क्लोरीन के कितने वैलेंसी होते हैं, तो आप जानते हैं प्लस वन या फिर माइनस वन, है ना। उस तरह से क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बोल रहा है कि oxidation of nitrogen is correctly given for, A दिया हुआ है सी ओ एन एच थ्री का होल फाइव, सी एल और सी एल टू, बी दिया हुआ है N H two O H, C दिया हुआ है एन टू एच फाइव का होल ट्वाइस एस ओ फोर, और डी दिया हुआ है M G three N two. और सब क्या क्या Oxidation Number दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है जीरो, यहाँ पे प्लस वन, यहाँ पे प्लस टू और यहाँ पे माइनस थ्री, ऐसे करके दिया हुआ है। कुछ बताइए अब। मैं सही वाला चुन लेता हूँ एकदम आराम से। देखिए जैसे मैं नीचे से स्टार्ट करता हूँ, तीन मैग्नीशियम है तो मैग्नीशियम का टू होता है थ्री इंटू टू प्लस इसको two x equal to zero में मान लूँ तो टू एक्स कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस थ्री। बात बाकी सब गलत, चेक कर लीजिए आप, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, जैसे बोल रहा है कि एक मेटल आयन है एम थ्री प्लस और वो तीन इलेक्ट्रॉन और लूज कर देता है, है ना, लूज कर देता है, तो उसका Oxidation Number अब कितना होगा बताइए। तो पहले से तीन था ही, है ना, और तीन को और लूज कर दिया इलेक्ट्रॉन तो तीन और ऐड हो जाएगा ना यहाँ पे, तो अब कितना हो जाएगा ये सिक्स प्लस, तो Oxidation Number कितना हो जाएगा इसका प्लस सिक्स, मैंने बताया था, है ना।
मैंने बताया था आपको कि Mg अगर अकेला है तो Oxidation Number 0, लेकिन Mg प्लस टू है तो क्या हो जाएगा, Oxidation Number प्लस टू ही हो जाता है, ठीक है ना। फ्री स्टेट वाला याद कीजिए। तो चलिए, मेरे को लगता है अभी मेरे को और ज़्यादा क्वेश्चन करवाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, आप पूरा बना लोगे, ठीक है ना। आप वीडियो को बढ़िया से देखो और जाके घर पे जल्दी जल्दी बनाओ, ठीक है ना। और फिर इसके बाद हम लोग एक लाइव सेशन लेंगे, ठीक है ना, इस टॉपिक के लिए। वो कब होगा मैं बता दूंगा, टाइमिंग आपको एक परफेक्ट है ना, अनाउंसमेंट में जाके देखिएगा, है ना। और उसके बाद हम लोग लाइव सेशन में आपसे क्वेश्चन मैं पूछूंगा कि आपको दिक्कत कहाँ कहाँ पे हुई, है ना। उसके बाद हम लोग बात करते हैं। Thank you.